नमस्कार, आप सभी का अगेंस्ट corruption 99 में बहुत बहुत स्वागत है। साथ ही आज अंतर्राष्ट्रीय विश्व दिव्यांगता दिवस पर आप लोगों को यह जानकारी देना चाहता हूँ कि भारत में दिव्यांग किस तरह पीड़ित और शोषित किए जाते हैं, जिसका वर्णन नहीं किया जा सकता। मैं भी एक दिव्यांग rti कार्यकर्ता हूँ, rti activist हूँ। यह मेरा ही फोटो है जिसमें मैं कई भ्रष्ट पुलिस पदाधिकारी के खिलाफ कई सफ़ेद झूठ रिपोर्ट एवं अन्य काले कारनामा का खुलासा किया था, जिसके कारण आप लोग देखें 22 मार्च 2021 को ही सभी भ्रष्ट पदाधिकारी मिलके मेरे प्रतिपक्षीगण से मेरी हत्या कराने का प्रयास किए थे, जिसमें मैं ईश्वर की कृपा से बाल बाल बच गया हूँ, जिसके खिलाफ मैंने पुनः कुछ स्वस्थ होकर इनके खिलाफ मैं लड़ रहा हूँ। ऐसे भ्रष्ट पदाधिकारियों के खिलाफ यदि कार्रवाई नहीं की जा सकती है तो भारत में जो सिस्टम है न्यायपालिका की, वह भी कहा नहीं जा सकता। उसके बारे में मैं क्या वर्णन करूं। मैंने इन सभी भ्रष्ट पुलिस पदाधिकारी एवं अन्य पदाधिकारी के खिलाफ सूचनात्मक आवेदन संख्या five nine double zero oblique दो हज़ार बाईस भी अंदर धारा thirty nine C R P C, I C P, I P C तीन सौ दो, तीन सौ चौरासी एवं अन्य के धाराओं में मैंने यह सूचनात्मक आवेदन कोर्ट को भी दिया है, जिसमें कुल पंद्रह ऑफिसर हैं जो मेरी हत्या कराने का प्रयास पुनः कर सकते हैं। तो इसमें अधिकांश पुलिस ऑफिसर ही हैं, जिनमें पंद्रह पुलिस ऑफिसर है और एक डी सी एल आर है। ये सभी के काले कारनामे एवं झूठे रिपोर्ट का साक्ष्य मेरे पास rti के अंतर्गत उपलब्ध है, लेकिन इस पर सौ समय कार्रवाई नहीं करने के कारण मुझे सौ समय न्याय नहीं मिल पा रहा है। आज अंतर्राष्ट्रीय दिव्यांग दिवस है। इस अवसर पर मैं आप लोगों को कहना चाहता हूं कि एक दिव्यांग को किस प्रकार शोषित पीड़ित कर उसकी हत्या कराने तक का प्रयास किया जा रहा है, जिनमें कुछ पुलिस पदाधिकारी का मैं नाम स्पष्ट आप लोगों को सुना देता हूँ, जो हैं रामनिवास चौधरी, पूर्व रतवारा ओपी प्रभारी आलमनगर मधेपुरा, दूसरा प्रेम कुमार पूर्व पुलिस निरीक्षक अंचल उदाकिशुनगंज मधेपुरा, कुंदन कुमार भूमि सुधार उप समाहर्ता उदाकिशुनगंज मधेपुरा, राजेश कुमार पुलिस अधीक्षक जिला मधेपुरा। इन सभी के खिलाफ मैंने झूठे रिपोर्ट का खुलासा किया है। इसमें कुछ भागलपुर के भी पुलिस पदाधिकारी हैं, रमेश कुमार शाह भवानीपुर ओपी अध्यक्ष बीहपुर भागलपुर, जयंत प्रकाश पूर्व भवानीपुर ओपी अध्यक्ष बीहपुर भागलपुर, नीरज कुमार भवानीपुर ओपी अध्यक्ष बीहपुर भागलपुर, ये पहले के हैं। इसके सभी के कार्रवाई हेतु सूचना आयोग का आदेश भी प्राप्त है, लेकिन सभी पदाधिकारी एक दूसरे से मिलकर उसको दबाने का प्रयास कर रहे हैं तथा किसी दोषी पदाधिकारी पर कार्रवाई नहीं कर रहे हैं। इसलिए मैंने यह सूचनात्मक आवेदन, सनहा आवेदन पुनः कोर्ट में दर्ज करवाया है। इसके पहले भी मैंने कुछ पदाधिकारियों के खिलाफ यह कोर्ट में सनहा दर्ज किया था, जिसका समय सीमा समाप्त होने वाला था, तो मैंने पुनः दूसरा आवेदन दाखिल किया हूँ। यह आप लोग देखें। इसके बावजूद अब भी मुझे कई पुलिस पदाधिकारी एवं अन्य पदाधिकारियों द्वारा इस पर दबाव बनाकर वाद को समाप्त करने का दबाव बना रहे हैं तथा एक दूसरे को बचाने का प्रयास कर रहे हैं। आशा है कि आप लोग इस दिव्यांग दिवस पर मेरा सहयोग करेंगे। मैंने भ्रष्टाचार के खिलाफ लड़ाई इसलिए शुरू किया कि भ्रष्टाचार के कारण मेरा कैरियर, मेरी संपत्ति, मेरा सारा कुछ बर्बाद इन लोगों ने कर दिया है। इसलिए मैं संकल्प ले लिया हूँ कि एक न एक दिन तो सबको मरना ही है, लेकिन मैं भ्रष्टाचार के खिलाफ दिव्यांग होकर भी पूरा खुलकर लड़ूंगा और लड़ते लड़ते इस भ्रष्टाचार को मिटाने का प्रयास अवश्य करूंगा। आशा है कि आप लोग इसे सपोर्ट करेंगे, इस चैनल को भी सपोर्ट करेंगे, क्योंकि इसलिए मैंने इस चैनल का नाम अगेंस्ट करप्शन 99 ही रखा है।
तथा भ्रष्टाचार के खिलाफ खुलकर मैं लड़ता आ रहा हूँ, जिसके कारण कभी भी कहीं भी मेरी हत्या तक करवाई जा सकती है, जिसमें ये सभी पुलिस पदाधिकारी के साथ साथ अन्य पदाधिकारी भी दोषी होंगे, जिनके खिलाफ मैंने सूचनात्मक आवेदन कोर्ट में दाखिल किया है। इतना ही नहीं, इसकी सूचना मैंने पटना हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस और सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस को भी भेजी है। इसके बावजूद ये सब पुलिस पदाधिकारी आपस में मिलकर एक दूसरे को बचा रहे हैं तथा मुझे ही नुकसान करने का प्रयास कर रहे हैं। कई बात अब भी लंबित है सूचना आयोग में और अन्य कोर्ट में, जिसके कारण मुझे जाने आने में भी बहुत तरह की परेशानी होती है। इसलिए मैं आप लोगों से निवेदन करना चाहता हूँ कि मुझे आर्थिक रूप से भी सहयोग अवश्य करेंगे, जिससे मैं भ्रष्टाचार के खिलाफ खुद लड़ूं और आप लोगों को भी लड़ने में कुछ सहयोग कर सकूं। जय हिंद।